गुड मॉर्निंग बच्चों। मैं डॉक्टर लक्ष्मी तिवारी, हिंदी विभाग, Marwari College, Ranchi. बच्चों, आज मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगी क्लास ट्वेल्थ का इलेक्टिव हिंदी अंतराल भाग दो की कहानी है, अपना मालवा खाऊ उजाड़ू सभ्यता में। तो आज हम लोग इस पाठ पर चर्चा करते हैं, उसके बाद फिर हम लोग क्वेश्चन आंसर देखेंगे। अपना मालवा खाऊ उजाड़ू सभ्यता में के लेखक हैं प्रभाष जोशी और इस पाठ में लेखक प्रभाष जोशी ने मालवा प्रदेश की मिट्टी, वर्षा, नदियों की स्थिति, उद्गम एवं विस्तार के वर्णन के साथ साथ वहाँ के जनजीवन एवं संस्कृति को भी चित्रित किया है। उन्होंने पहले की मालवा की तुलना अब के मालवा से करते हुए कहा है कि पहले मालवा धरती गहन गंभीर डगडग रोटी पग पग नीर थी और अब के मालवा के नदी नाले सूख गए, पग पग नीर वाला मालवा सूख गया। पंक्तियों द्वारा मालवा के पर्यावरण विनाश की ओर हमारा ध्यान आकर्षित किया है। अब का मालवा खाऊ उजाड़ू सभ्यता में फंसकर उजाड़ बन गया है। लेखक जब मालवा गया, यानी जब लेखक का मालवा जाना हुआ, तो लेखक यह महसूस किया, उनका वहां वर्षा ऋतु के अंतिम मास में राजस्थान से होता हुआ मालवा क्षेत्र में आया तो उसे आकाश में बादल दिखाई दिए। पानी भरने के हर संभव स्थान पर लबालब पानी भरा हुआ था, क्योंकि इससे अधिक पानी धरती सोख नहीं सकती थी। उसकी पानी सोखने की क्षमता समाप्त हो चुकी थी। नवरात्रि की पहली सुबह मालवा में घट स्थापना की तैयारी हो रही थी। घर आंगन गोबर से लीपे जा रहे थे, रंगोली बनाई जा रही थी। यानी लेखक वहां देखते हैं कि नवरात्रि की तैयारी शुरू हो रही है। बहू बेटियां सज धज कर त्योहार मनाने की तैयारी कर रही थी।
आकाश में बादल गरज रहे थे। लेखक मालवी की उजली चटक धूप और ज्वार बाजरे, सोयाबीन की फ़सलें, पीले फूलों वाली फैलती बैलों और घर आँगन को देखने आया था। किंतु कुआर महीने में भी बादल के बने रहने के कारण पानी बरसने की आशंका बनी हुई थी। जब लेखक नागदा स्टेशन पर मीना जी लेखक की फीकी चाय पिलाते हैं, सारे आवश्यक समाचार भी देते हैं। मौसम और खेती के संबंध में बताते हुए कहते हैं कि इस साल बहुत वर्षा हुई, सोयाबीन की खेती गल गई, परंतु अब गेहूँ अच्छा होगा। चाय और भजिया खाते पीते लेखक पत्नी सहित उज्जैन पहुँचे। फिर वहाँ उज्जैन में लेखक का शिप्रा नदी देखते हैं, लेखक देखते हैं। रास्ते में शिप्रा नदी उन्हें दिखाई देती है। शिप्रा नदी पानी से भरपूर था। लेखक को याद आया कि उसने टीवी पर पढ़ा था कि शिप्रा नदी का पानी घरों में घुस गया। उसने अनेक जगह फ़ोन करके वस्तु स्थिति जानने का प्रयास किया, किंतु कहीं भी किसी प्रकार के खतरे की बात नहीं कही गई। लेखक के विचारों के अनुसार अब मालवा में उतनी वर्षा नहीं जितनी पहले होती थी। इस बार 40 इंच वर्षा को ही टीवी वालों ने अधिक कहना शुरू कर दिया। उज्जैन से देवास जाने के लिए मालवा के मध्य से होकर गुजरना पड़ता है। लेखक को इस बात का अफसोस है कि कुआर महीने की धूप देखने को नहीं मिली, किंतु उसे इस बात की प्रसन्नता है कि कुएँ, बावड़ी और ताल तलैया लबालब भरा हुआ है। नदी नाले इठलाते हुए बह रहे थे और फ़सलें लहलहा रही थीं। फिर लेखक को इंदौर उतरने की इच्छा हुई। लेखक गाड़ी से इंदौर उतरा और उसने अपने भतीजे से कहा कि मुझे सभी नदियाँ, सारे तालाब, ताल तलैया और जलाशय देख जलाशय देखते हैं और सब पहाड़ चढ़ते हैं। भतीजे ने मुस्कुराते हुए कहा, इस बार माता की मूर्ति स्थापित करूँगा। माता बैठ गई, आरती भी हो गई। बाद में लेखक की समझ में आया कि वह सत्तर वर्ष का हो गया है। इस आयु में पहाड़ चढ़ना या नदी नाले पार करना असंभव है। घास पर लुढ़कना भी अब सरल नहीं है। मन में तो किशोरों जैसी उमंग है, पर शरीर वैसा फुर्तीला, लचीला नहीं रह गया है। उसके बाद लेखक को नर्मदा की, जो कि महानदी है, उसका दर्शन होता है। मध्य प्रदेश में नर्मदा को महानदी माना जाता है। यह सात पवित्र नदियों में से एक है। इसके तट पर ओंकारेश्वर ज्योतिर्लिंग स्थापित है। लेखक ने ओंकारेश्वर में नर्मदा के दर्शन किए। वहाँ नर्मदा पर सीमेंट, कंक्रीट का विशाल बाँध बनाया जा रहा था। नर्मदा में कहीं छिछला जल है तो कहीं अथाह जल राशि। नर्मदा में नाव नहीं दिखाई दी। शायद वर्षा में बहने के डर से बचाकर कहीं रख दी गई थी। ओंकारेश्वर में ज्योतिर्लिंग धाम जैसा सौंदर्य नहीं दिखाई दे रहा था। इसके पश्चात लेखक ने निमावर के पास बिजवाड़ में शांत, गंभीर एवं भरी पूरी नर्मदा के दर्शन किए। चौथ के चाँद की मंद चांदनी में नर्मदा बह रही थी। पेड़ों के मध्य ऊँचे किनारे पर बैठे लेखक दंपति ने चुपचाप नर्मदा मैया को प्रणाम किया। रात भर नर्मदा के किनारे ही विश्राम किया। लेखक के लिए नदी नदी नहीं अपितु माँ है। उसके किनारे बैठकर लेखक को ऐसा लगता है जैसे वह माँ की गोद में बैठा हो। ओंकारेश्वर और निमावेश्वर से आने जाने में लेखक को सिमरौल घाट और बिजवाड़ के घाट उतरने पड़े। दोनों में साग दोनों में सागौन के सागवान के जंगल हैं। सिमरौल के पांच से बीच से चोरल नदी बह रही थी। बिजवाड़ा में नाला बह रहा था। हर पहाड़ी नदी पानी से भरी बह रही थी। लेखक को अपना बचपन याद आ गया। उस समय पितृपक्ष और नवरात्रि में ऐसे ही वर्षा हुआ करती थी। उस समय पहाड़ों पर जल के अनेक स्रोत थे। नेमावर के रास्ते में ही केवड़ेश्वर है, जहाँ से शिप्रा नदी निकलती है। यह बहुत बड़ी नदी है, नदी नहीं है, फिर भी यह पवित्र नदी है, ऐसा माना जाता है। चंबल विंध्य के जानापाव पर्वत से निकलकर निमाड़, मालवा, बुंदेलखंड, ग्वालियर होती हुई इटावा के पास जमुना में जा मिलती है। लेखक ने घाटा विरोध में चंबल नदी को देखा। चंबल में काफी पानी था। लेखक को बचपन में नदी में नहाते हुए इस बात का गर्व था कि चंबल से केवल गंगा ही बड़ी है। चंबल के बीहड़ में डाकू रहते हैं। आगे बहुत बड़ा बाँध है, खूब पानी है। इस बार इतना पानी था कि 2500 साइफन चलाने पड़े। सड़सठ साल में तीन बार ऐसा हुआ कि पार्वती और काली सिंध में बाढ़ के कारण रास्ते बंद हो गए। दो दिन तक पुल के ऊपर पानी बहता रहा। इस बार मालवा के पठार की सब नदियाँ पानी से लबालब भरी हुई थी। नर्मदा में भी खूब पानी आया। बरसों बाद हज़ारों वर्ष पुरानी कहावत चरितार्थ हुई। मालव, धरती गहन गंभीर, डगडग रोटी, पग पग नीर। इस यात्रा में लेखक को दक्षिण से उत्तर की ओर ढलाने वाले पठार की सभी नदियाँ के दर्शन हुए। लेखक के अनुसार नदी का सदा नीरा रहना जीवन के स्रोत का सदा जीवित रहता है। आज के हमारे लेखक का कहना है कि आज के हमारे इंजीनियर समझते हैं कि वे ही जल प्रबंधन जानते हैं। पहले के लोग कुछ नहीं जानते थे। लेखक का मानना है कि मालवा में विक्रमादित्य, भोज और मुंज बहुत अच्छे जल प्रबंधक थे। तभी तो उन्होंने इस पठार पर तालाब बनवाए बड़े बड़े बावड़ियाँ बनवाई ताकि वर्षा का पानी रुका रहे, धरती के गर्भ का पानी ज्यों का त्यों बना रहे। लेखक के क्षोभ के साथ लिख, लिखता है कि पश्चिम के रिनेसा से ज्ञान पाकर हमारे आधुनिक इंजीनियरों ने तालाबों को मिट्टी से भर जाने दिया और ज़मीन का पानी पाताल से निकाल लिया। परिणामतः नदी नाले सूख गए पग पग नीर वाला मालवा सूख गया, परंतु लेखक खुश हैं। इस बार विलावती, पिपलिया, सीरपुर सभी लबालब भर गए हैं। यशवंत सागर के तो साइफन खोलने पड़े थे, फिर भी इंदौर की खान और सरस्वती नदियों में उतना जल नहीं है जितने में लेखक कभी नहाया करते थे। लेखक का कहना है कि नदियों की स्थिति दुर्दशा, नदियों की दुर्दशा हो गई है। अब वर्षा ऋतु में ही इन नदियों में पर्याप्त जल रहता है। मालवा में इस वर्ष 35 इंच वर्षा हुई। यह सामान्य वर्षा से केवल पाँच इंच अधिक है और इतनी वर्षा से ही नहीं, नदी, नाले, तालाब, बावड़ियाँ और कुएँ पानी से भर गए हैं। मालवा का वर्षा का इतिहास के बारे में लेखक जानकारी देता है कि नई दुनिया अखबार के पुस्तकालय में सन 1878 से पानी के रिकॉर्ड उपलब्ध हैं। 128 वर्ष के इस समय में केवल 1899 में मालवा में 15 पंद्रह इंच पानी गिरा था। लोक में इस वर्ष तो छप्पन के काल के नाम से जाना जाता है। राजस्थान मारवाड़ से आने वाले लोगों का कहना था कि तब भी खाने और पीने के लिए पर्याप्त पानी था। वर्ष 1973 में यहाँ 77 इंच पानी गिरा था। यह अंतर्वृष्टि का वर्ष था। तब भी यशवंत सागर, लीलावती, सीरपुर और पिपल्या टूटकर बहे नहीं थे। लेखक का मत है कि यदि हम नदी, नाले, तालाब को संजोग कर रखें तो दुष्काल के वर्ष भी आसानी से कट सकते हैं, परंतु हम जिस विकास को औद्योगिक सभ्यता कहते हैं वह उजाड़ की अपसभ्यता है। इन दिनों विद्वानों ने धरती के वातावरण को गर्म करने वाले इस सभ्यता को खा उजाड़ू सभ्यता कहा है, क्योंकि अमेरिका और यूरोप के विकसित देशों ने औद्योगिक विकास के नाम पर वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ा दी है, जिससे धरती का तापमान बढ़ गया है। पर्यावरण असंतुलन के कारण मालवा धरती गहन, गंभीर और डगडग रोटी पकपक नीर वाली नहीं रही। समुद्रों का पानी गर्म हो गया, ध्रुवों की बर्फ पिघलने लगी, मौसम चक्र बिगड़ गया। लद्दाख में बर्फ के स्थान पर पानी गिरा, बाड़मेर में बाढ़ आ गई, यूरोप और अमेरिका में गर्मी पड़ रही है। इतने पर भी अमेरिका अपनी खाऊ उजाड़ू जीवन पद्धति में बदलाव लाने को तैयार नहीं है। यही नहीं, हम भारतीय भी तो मालवा की गहन गंभीर और पग पग नीर को डगडग रोटी देने वाली धरती को उजाड़ने में लगे हैं। हमें अपनी जीवन शैली में बदलाव लाना होगा, लेखक का ऐसा कहना है। तो बच्चों, आज यहाँ पाठ समाप्त होता है और अगली क्लासेस में इसका प्रश्नोत्तर हम लोग करेंगे। धन्यवाद।